तो फ्रेंस वेलकम बैक तो आज को फिर आ गए है एक और नया बैटल के साथ तो हम लोग आज को बैटल करेंगे हम लोग का थोर बेवलेट वर्सेस हम लोग के अगेंस्ट में हैं हम लोग का फैफनियर बेवलेट तो हम लोग देखते हैं कितना जितता है कितना नहीं जितता ह तो हम लोग के यहाँ तो 8 फिरस न चाला नर यह अद्रेन फिर सबेस्फ नियर एंड अभीछ फिटनीर घाइशना आनधा यह सब से पहले हम लोग ये दुनों बेवलेट्स का बैटल करेंगे थोर बेवलेट वर्छिस देंड फैफनियर का तो चले फाइट करते हैं देखते हैं स्टिल कर सकता है इस पीन को चले शुरू करते हैं हम लोग का बैटल यह तो चले सुरू करते हैं बैटल 321 हो जाए सुरूर तो मैंने स्टेडियम को कवर हटा दिया है क्योंकि ऐसे बैटल अच्छा चलेंगे इतना बस्ट तो होने वाले नहीं है और थोर वेवलेट का स्पीड तो जवरदस्ट मेंटेंड है खाली हम लोग का ड्रेंड फेफ नियर के स्पीड कम हो रहा है वाह लेकिन स्टील स्पिन कर रहा है सायर वाह बहुत लंबा बैटल जा रहा है लेकिन हम लोग का ड्रेंड फेफ नियर यहां हार जाते हैं हम लोग का और हम लोग का जीत जाता है थोर बेवलेट तो चले सेकेंड राउंड हम लोग करते हैं अपना जेस्ट फेफ नियर के साथ तो देखते हैं जेस्ट फेफ नियर हम वकर जीत पाता है कि नहीं चले तो सुरू करते हैं हम लोग का बैटल लग गया हम लोग का तो चले सुरू करते हैं 3 2 1 हो जाए सुरू तो ओ ओ ओ ओ ओ और यह हम लोग का स्टिडियम से बाहर निकलते हुए हम लोग का गाड रहाता तो हम लोग के गिरता नहीं तो चले फिर से मैं बैटल करता हूँ इसको मैं वैलिड नहीं कराऊंगा मैंने सुचा इस्टेमिना वाला बैटल है तो मैंने लगाया नहीं तो चले फिर से कर लेते हैं अलेकिन मज़ा आ गया है ये देख करके तो जो चले शुरू करें थी टूवन हो जाए सुरू वह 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 बहुत अटाक टाइप घूम रहा है अभी तो वह अथोर वेवलेट का स्पीड धीरे हो जाएगा फिर स्टेमना स्टाइल में ही घुमेंगा वह सही चला और देखते हैं किता देर हम लोकर टिकता है और जेस्ट फैफनियर यहीं पर हार जाता है रिकोर्डिंग आफ हो गया था मेरा चादा ही ओवर हीट करने से लिए फोन और तो देखे तो हम लोकर जेस्ट फैफनियर यहां पर हार जाते हैं तो इसको मैं साइट कर देता हूँ औ लेकिन ये हमको लगता है स्टील स्पिन कर सकता है क्योंकि हम लोग को यहां देखे तो बहुत सारा रवर्ड यहां देखने को मिलता है तो चले बैटल सुरू करते हैं इसके बात हम लोग को पता चलेगा यह जित पाएगा कि नहीं जित पाएगा लेकिन हम लोग का जिस फैफ निया क्योंकि ये बोट ही हेवी हे देखे और चलिए तो सुरू करते हैं छटर ना हो जाए सुरू कि तो यहाँ पे तो बहुत सोट सफ टकरा रहा है लगता है रबर में ऋर्GU लग रहा है है लेकिन अभी उल्टा होते हुए फोर वेवलिट का स्पीड जबर्दस्थ कम ओटे हुए यहां पर नजर आ रहा है और लगता है हम लोग का विजर्ट से थेफ़ नियर अल्टिमेटली जित हासिल करते हुए यहां पर और यहां पर थोर वेवलेट पहली हार फेस करते हुए तो यह हम लोग का विजार्ट फैफनियर यहां पर जीत लेता है चलिए नेक्स्ट वेवलेट लाते हैं हम लोग का मिराज फैफनियर और राज फैफनियर हम लोग का ओरजिनल टीटी के नहीं है तो हम लोग को साइड मेर यहां पर रवर नहीं देखने को मिलता है ज़स्ट हम लोग को पेंट दिया गया है वाइलेट कोलर का और यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि फाइट करते करते यह पेंट भी उखड़ है तो रवर नहीं मिलती है तो हम लोग के स्टील स्पिन तो करने वाला है नहीं यह बेवलेट तो चले बैटल सुरू करते हैं और देखते हैं यह बेवलेट जीत पाते हैं कि नहीं जीत पाते हैं तो चले सुरू हो भाई अब लग रहा थोर बेवलेट खुद फिकाएगा बाहर तो नहीं निकाल सकता यह विराज फैफणियर के पिरने तक कर दें क्युक्य ये सब वेवल्ड हेवी हो जाते हैं लोग का राइस से जितना उपर है सब हेवी हो जाते हैं फोर वेवलेट के लिए तो यहां पे दोनों का इस्पीट धिरे होते हुए लेकिन Thor Devlet का जड़ा ही slow होते हुए और इसी के साथ हम लोग जिट जाता है मृराज Fafniar और Thor Devlet हार जाता है यहाँ पे और score 2 2 हो जाते हैं Thor Devlet 2 wins लेता है और हम लोग का Fafniar वे 2 wins ले लेता ज़्ता है तो यही था हम लोग का आज का वीडियो तो कहीं न कहीं हम लोग को फैफ निया जितने को मिल जाएगा और इसको हम लोग अर्म करेंगे थोर विवलेट हुचर को और बैटल से लाएंगे यह तब तक अभी और क्योंकि ये डेली कंटेंट आते हैं और डेवलेट कम्यूनेटी को भी सपोर्ट मिलेगा सुस्क्राइब करने से तो ठीक है मिलते हैं अगला वीडियो में तिल देन बाई बाई टेक केर एंड या स्टे ब्लेडिंग